कक्षा ग्यारहवीं, राजनीति विज्ञान और अध्याय आठ। शीर्षक है स्थानीय स्वशासन, LOCAL SELF GOVERNMENT अंग्रेजी में। वास्तव में देखा जाए तो ये अध्याय जो है या इसका जो विषय है वो राजनीति का पहला पाठ है, चुनावी राजनीति का पहला पाठ बल्कि कहना चाहिए, जहाँ से वास्तव में जो राजनीति में जाना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, उन्हें अपनी शुरुआत करनी चाहिए। आधार तैयार यहीं से होता है। विषय जैसा मैंने कहा, स्थानीय स्वशासन, तीन शब्द हैं इसमें। पहला स्थानीय, दूसरा स्व और तीसरा शासन। शासन शब्द से हम सब वाकिफ हैं, administration, governance, governance, administration, government, ये होता है शासन का अर्थ। स्थानीय मतलब क्या हुआ? स्थानीय मतलब लोकल, जहाँ का हूँ मैं वहाँ के शासन की बात कर रहे हैं। जिस क्षेत्र में मैं रह रहा हूँ उस क्षेत्र की समस्याओं को, उसका निराकरण करने वाली जो शासन व्यवस्था है उसकी बात इस अध्याय में की जाएगी। तो इसलिए लोकल है, क्षेत्रीय है, स्थानीय है, राष्ट्रीय नहीं है, अंतरराष्ट्रीय नहीं है और राज्य से संबंधित नहीं है। ये मेरे क्षेत्र का शासन है, इसलिए लोकल शासन हुआ। तो हम समझ गए स्थानीय शासन। अब बीच में एक स्व शब्द है, इसका अर्थ होता है सेल्फ, स्वयं का शासन। स्वयं का शासन तो दिल्ली का भी स्वयं का शासन है, हमारे संविधान में प्रावधान है जनता के द्वारा जनता के लिए, we the people of India. इससे बड़ा स्पष्ट है कि हम लोग स्वयं शासन निर्माता हैं, शासन निर्धारक हैं। तो फिर यहाँ पर अलग से जोर क्यों दिया जा रहा है स्व शब्द डालकर? स्थानीय शासन में ऐसा क्यों जोर दिया जा रहा है? इसका कारण बड़ा स्पष्ट है। कारण यह है कि अपनी समस्याओं के लिए, दैनंदिनी की समस्याओं के लिए जो व्यवस्था है, अपनी दैनंदिनी की समस्याओं की व्यवस्था, निराकरण की व्यवस्था का शासन, राज्य स्तर पर और राष्ट्रीय स्तर पर जो सरकारें हैं, जो शासन है, वो मेरे अपने स्थानीय समस्याओं का निराकरण नहीं करती। वे बड़े बड़े मुद्दों को लेकर चलती हैं, नीतियों को लेकर चलती हैं, उनका निर्धारण करती हैं, आदि आदि। वे मेरी दैनंदिनी की समस्याओं का समाधान करने के लिए नहीं है। और क्यों नहीं है, इस पर हम आगे बात करेंगे। और ये शासन क्यों है, कैसे वो राष्ट्रीय शासन से और क्षेत्रीय शासन, राज्यीय शासन से अलग है, इस पर हम आगे बात करेंगे। तो स्व का अर्थ भी अब आपको स्पष्ट हो गया। हमारे अपने स्वयं की दैनंदिनी की समस्याओं के निराकरण के लिए जो स्थानीय स्तर पर जो शासन है वह कहलाएगा स्थानीय स्वशासन। तो अब इतना स्पष्ट हो गया। आगे बड़े बड़े विद्वानों ने परिभाषा के माध्यम से भी स्थानीय स्वशासन को परिभाषित किया है, समझाने की कोशिश की है, उसका भी हम अध्ययन करेंगे। पर फिलहाल शीर्षक स्वयं में हमें काफी कुछ बता देता है कि हम इस अध्याय में क्या पढ़ रहे हैं। लोकतंत्र जो है, लोकतंत्र में केवल केंद्रीय सरकार या प्रादेशिक स्तर पर सरकार पर्याप्त नहीं है। यदि वास्तव में हमको लोकतंत्र चाहिए, लोगों का तंत्र, जो लोगों की समस्याएँ सुने, लोगों के हित को देखे, स्थानीय स्तर पर देखे, तो सत्ता का विकेंद्रीकरण होते होते और उसे निम्न स्तर पर लाया जाता है, निम्नतम स्तर पर, अर्थात स्थानीय स्तर पर सत्ता का विकेंद्रीकरण, ये लोकतंत्र की एक अहम जरूरत है। लोकतंत्र को सफल रूप से चलाने के लिए सरकार के कामकाज में जो आम आदमी है उसकी सहमति बहुत जरूरी है। और यदि आम आदमी सरकार के कामकाज से सहमत नहीं हुआ तो पाँच वर्ष बाद होने वाले चुनाव में वो मत के अधिकार के माध्यम से सरकार को बदलने का प्रयास करता है। तो लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए आम आदमी की सहमति जरूरी है। आम आदमी सर्वोपरि है। जैसा मैं बार-बार कहता हूं, we the people of India, हम भारत के लोग ये देश चलाते हैं। और यदि वास्तव में हमें लोकतंत्र को सफल बनाना है तो स्थानीय स्वशासन का उसकी सफलता में बहुत ही अहम रोल है। स्थानीय स्वशासन का होना अत्यावश्यक है और इसके साथ ही सरकारी नियंत्रण से उनका मुक्त होना बहुत जरूरी है।
ऐसा ना हो कि स्थानीय संस्थाएँ जो हैं उनके ऊपर सरकार का नियंत्रण हो तो फिर वो स्थानीय संस्थाओं का कोई मायने नहीं रह जाएगा, कोई वजूद नहीं रह जाएगा। सरकारी नियंत्रण से पूरी तरह मुक्त होकर, स्वतंत्र होकर वे कार्य करें, यही वास्तव में स्थानीय स्वशासन की आ, से अपेक्षा है, सफल लोकतंत्र से अपेक्षा है। इस अध्याय में हम अपने देश में जो मौजूदा सरकारी व्यवस्था है उसके तहत स्थानीय व्यवस्था का हम अध्ययन करेंगे, स्थानीय सरकार का अध्ययन करेंगे, उसकी बनावट कैसी है, उसकी रूपरेखा कैसी है, उसके उद्देश्य क्या हैं, कार्यशैली कैसी है। और जैसा मैंने कहा, स्थानीय का अर्थ होता है वह सरकार, ऐसी व्यवस्था जो ऐसी संस्था जो हमारे आसपास की है, जिसमें हम प्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए हों। राज्य सरकार में हम प्रत्यक्ष रूप से नहीं हैं, राज्य सरकार में हमारे प्रतिनिधि हैं जिन्हें हम चुनते हैं। केंद्र सरकार में हमारे प्रतिनिधि हैं जिन्हें हम सांसद के रूप में, राज्य सरकार में विधानसभा सदस्य के रूप में। पर यहाँ पर हम एक तरीके से स्वयं ही प्रतिनिधि बनने का मौका देखते हैं। हम ये भी इस अध्याय में पढ़ेंगे कि स्थानीय सरकार का महत्व क्या है, उसे स्वतंत्र रूप से कैसे शक्ति दी जाती है, दी जा सकती है, कितनी दी गई है, कितनी ताकत उसको दी गई है अपने बल पे काम करने की, उस क्षेत्रीय स्थानीय संस्था को किस हद तक वह स्थानीय जनता की अपेक्षाओं को पूर्ण करने में सक्षम है और सक्षम बनाई गई है, हम इसका अध्ययन करेंगे। कुल मिलाकर इस अध्याय को पढ़ने के बाद हम क्या जानेंगे? पहला, स्थानीय स्वशासन किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा क्या है, उसका दायरा क्या है। दूसरा, स्थानीय शासकीय निकाय या संस्थाएँ, इनका महत्व क्या है, क्यों है ये? क्योंकि इसके लिए भी चुनाव करना होता है, चुनावी प्रक्रिया होती है, तो चुनाव चुनाव चुनाव, कितने चुनाव, और भी कई बातें हैं। तो हम जानेंगे कि आखिर स्थानीय स्वशासन का महत्व क्या है। और जैसा मैंने पूर्व में कहा, एक सफल लोकतंत्र के लिए स्थानीय स्वशासन सबसे महत्वपूर्ण अंग है। तो फिर हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ऐसा क्यों है, इसकी महत्ता कितनी है।
तीसरी बात जो हम जानेंगे वह है स्थानीय शासकीय निकाय अर्थात स्थानीय स्वशासन की जो व्यवस्था है, भारत में उसका क्या इतिहास है? भारत में कब से ये स्थानीय निकायों का प्रावधान किया गया, किस रूप में किया गया, कितनी सफल रही, कितनी असफल रही, एक ऐतिहासिक नजरिए से देखेंगे संक्षिप्त में, ताकि हमें जाने कि आज जो हमारे स्थानीय निकायों की स्थिति है, जो उनका अस्तित्व है, उनका जो महत्व है, इसमें इतिहास का कितना योगदान है, कितनी भूमिका है, पृष्ठभूमि अर्थात कुछ समझेंगे। चौथी बात जो हम इस अध्याय में जानेंगे वह है ऐतिहासिक दृष्टि से स्थानीय निकायों के अध्ययन के बाद हम जानेंगे स्वतंत्रता के बाद स्थानीय निकायों के लिए क्या प्रावधान किया गया, स्थानीय स्वशासन के लिए क्या व्यवस्था की गई, कानूनी प्रावधान क्या किए गए, संविधान में इसके लिए क्या किया गया, हमारे संविधान निर्माताओं ने इस मुद्दे को कितना महत्वपूर्ण माना और उस पर क्या-क्या उन्होंने आ, कानून बनाए या सुझाव दिए। और इसी के साथ ही हम देखेंगे संविधान में जो संशोधन हुआ, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन, उसमें क्या प्रावधान किए गए, क्योंकि ये इन संशोधनों का तात्पर्य, इन संशोधनों का ताल्लुक, संबंध स्थानीय शासन व्यवस्था से है। तो ऐसे संशोधन संविधान में किए गए, अमेंडमेंट, जिनका संबंध स्थानीय स्वशासन से है, तो क्या परिवर्तन थे, कब किए गए, क्यों किए गए, इसको भी पढ़ेंगे। और अंतिम बात जो इस अध्याय में हम जानेंगे वो है इनकी जिम्मेदारियां क्या हैं, इनके कार्य क्या हैं, किस हद तक ये सफल हैं, असफल हैं, क्या खामियां हैं और उन खामियों को किस प्रकार दूर करने का प्रयास किया जा रहा है और प्रयास किया जाना चाहिए। तो जिम्मेदारियां क्या हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है जानना। तो उसी के साथ बाकी चीज़ें जुड़ी हैं। तो ये समझने के बाद कि स्थानीय स्वशासन को संक्षिप्त में हम क्या समझें और इस अध्याय में हम क्या समझेंगे, चलिए अब हम बढ़ते हैं इस अध्याय की ओर, विशेष रूप से जिसकी शुरुआत होती है अर्थ और परिभाषा से। Meaning and definition of local self government. देखिए इस एक नज़र इसकी परिभाषा पर। स्थानीय स्वशासन का अर्थ है स्थानीय मामले, का स्थानीय जनता द्वारा शासन। स्थानीय मामला होना ज़रूरी है। और स्थानीय का अर्थ है जिस क्षेत्र में मैं रहता हूँ, जिस दायरे में, एक गाँव के रूप में ले लें या अधिकतम एक ज़िले के रूप में ले लें। ज़िले या गाँव के मामलों का ज़िले या गाँव की जनता द्वारा निराकरण करना, ज़िले का शासन चलाना या गाँव का शासन चलाना। तो दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है और संक्षिप्त में स्थानीय मामलों का स्थानीय जनता द्वारा शासन। यही होता है स्थानीय स्वशासन। साधारण शब्दों में बात करूँ तो स्थानीय स्वशासन का तात्पर्य उस शासन से है जिसका प्रबंध, पहली बात, उस स्थान विशेष के निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा किया जाए, उस स्थान विशेष के निवासियों द्वारा निर्वाचित, उसी क्षेत्र के निवासियों द्वारा निर्वाचित। अब एक गाँव में एक हज़ार लोग रहते हैं तो एक हज़ार लोग शासन नहीं चला सकते हैं, वे भी अपना प्रतिनिधि चुनते हैं, पर उन प्रतिनिधियों का चयन करने का अधिकार उस गाँव के एक हज़ार लोगों को ही होता है, बस। गाँव के बाहर के लोग उस मतदान में भाग नहीं ले सकते। इसीलिए यहाँ पे स्वशासन शब्द आया और स्थानीय शब्द आया। दूसरे शब्दों में स्थानीय स्तर की उन संस्थाओं से इस शासन का ताल्लुकात है जो जनता द्वारा चुनी जाती हैं और जिन्हें राष्ट्रीय व प्रांतीय शासन के नियंत्रण में रहते हुए नागरिकों की जरूरतों की पूर्ति करना, उनकी स्थानीय समस्याओं का समाधान करने का अधिकार और दायित्व। स्थानीय समस्याओं की पूर्ति, स्थानीय समस्याओं की पूर्ति या स्थानीय आवश्यकताओं की पूर्ति और स्थानीय समस्याओं का निदान। केंद्रीय सरकार और राज्य सरकार के ढांचे के अंतर्गत काम करते हुए, ऐसा नहीं है। यदि मैंने पूर्व में कहा कि स्वतंत्र होना चाहिए तो स्वतंत्रता का अर्थ ये नहीं है उच्छृंखलता। स्वतंत्रता का अर्थ है एक तरह का बंधन, एक दायरे के अंदर, बंधन अर्थात दायरा, एक दायरे के अंदर रहते हुए ये संस्थाएँ स्थानीय लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करती हैं, स्थानीय लोगों की समस्याओं का निराकरण करती हैं, समाधान करती हैं और ऐसा करने के लिए उन्हें कुछ अधिकार दिए गए हैं। ऐसा करना उनकी ज़िम्मेदारी है।
यदि हम व्यवहार में बात करें, प्रैक्टिस में, तो ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत, जिला पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, ये स्थानीय स्वशासन के उदाहरण हुए। अब आप समझ गए होंगे कि स्थानीय स्वशासन में उसी क्षेत्र की जो संस्थाएँ हैं उनसे तो हम रोज टकराते हैं, चाहे वो पंचायत के रूप में हो, चाहे जिला पंचायत के रूप में हो, नगर पालिका के रूप में हो, नगर निगम के रूप में हो। और हम ये भी जानते हैं कि ये संस्थाएँ क्या काम करती हैं या इनका कार्य क्षेत्र क्या है। तो इस पर और हम आगे बढ़ते हैं और कुछ लोगों के क्या विचार हैं इस पर, उसको समझने की कोशिश करें। डॉक्टर आशीर्वादम, प्रसिद्ध राजनीति विज्ञान वेत्ता, उनका कहना है कि स्थानीय स्वशासन केंद्रीय सरकार के अधिनियम के द्वारा निर्मित एक ऐसी प्रशासकीय इकाई है। पहली बात तो केंद्रीय सरकार के द्वारा बनाए गए नियम अधिनियम के तहत इसका निर्माण होता है, ये स्पष्ट होना चाहिए। दूसरा, ये एक प्रशासनिक इकाई है, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है। ये कोई सोशल वेलफेयर यूनिट नहीं है, ये एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट है, जिसमें नगर या ग्राम ऐसे क्षेत्र की जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं। ये हो गई तीसरी बात, क्षेत्र के जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि। चौथी बात, जो अपने अधिकार क्षेत्र की सीमाओं के भीतर प्रदत्त अधिकारों का प्रयोग लोक कल्याण के लिए करते हैं। इन्हें जो अधिकार दिए गए इन प्रतिनिधियों को, इनका उपयोग लोक कल्याण के लिए करते हैं। और कौन है लोक? उस क्षेत्र के लोग जो उनके मतदाता थे, उनके मतदाता। अर्थात जिले के जो प्रतिनिधि हैं वो जिले में रहने वाले लोगों के हितों का ध्यान में रखते हुए कार्य करते हैं, उनके कल्याण के लिए कार्य करते हैं। रायपुर जिले के प्रतिनिधि दुर्ग जिले के जनता के कल्याण में कार्य नहीं करेगा, वहां के लिए तो अलग है। रायपुर के पास का एक गांव यदि हम लें तो उस गांव के चुने हुए प्रतिनिधि अपने गांव की समस्या के निराकरण के लिए अपने अधिकारों का उपयोग करेंगे, न कि किसी अन्य गांव की समस्या के लिए। अन्य गांव की समस्या के लिए वहां भी पंचायत है, वो वहां के प्रतिनिधि देखेंगे। तो इस प्रकार डॉक्टर आशीर्वादम चार बिंदुओं पर जोर देते हैं। पहला, केंद्रीय सरकार के अधिनियम के तहत निर्मित। दूसरा, प्रशासनिक इकाई। तीसरा, जनता द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधि उसी क्षेत्रीय जनता द्वारा। और चौथा, प्रदत्त अधिकारों का लोक कल्याण के लिए उपयोग अपने क्षेत्र के ही लोक कल्याण के लिए।
कोल, जीडीएच कोल, प्रसिद्ध पश्चिमी राजनीति शास्त्री। स्थानीय स्वशासन एक ऐसा शासन जो अपने सीमित क्षेत्र में प्रदत्त अधिकारों का उपयोग करता हो। वही बात जो श्री आशीर्वादम ने कही। मॉन्टेग्यू हैरिस, स्थानीय स्वशासन का अर्थ उन स्थानीय संस्था या शासन से है जो जनता द्वारा, उस क्षेत्र की जनता द्वारा चुनी गई है तथा जिन्हें राष्ट्रीय नियंत्रण के तहत रहते हुए, केंद्रीय कानून के तहत रहते हुए कुछ मामलों में अधिकार दिए गए हैं, कुछ मामलों में उत्तरदायित्व दिया गया है और जिनका प्रयोग वे किसी अधिकारी के नियंत्रण के बिना, उच्च अधिकारी के नियंत्रण के बिना अपने क्षेत्र की जनता के लिए कर सकते हैं। यदि हम ब्रिटानिका की बात करें, जो एक प्रसिद्ध शब्दकोश है, तो ब्रिटानिका का, ब्रिटानिका में LOCAL SELF GOVERNMENT को परिभाषित कैसे किया है? पूर्ण राज्य की अपेक्षा एक अंदरूनी प्रतिबंधित एवं छोटे क्षेत्र में, पूर्ण राज्य की अपेक्षा एक अंदरूनी प्रतिबंधित एवं छोटे क्षेत्र में निर्णय लेने और उनको लागू करने वाली सत्ता स्थानीय स्वशासन कहलाती है। तो इस प्रकार ब्रिटानिका की परिभाषा और स्पष्ट कर देती है कि ये बड़े छोटे क्षेत्र के लिए होता है और राज्य के अंतर्गत आता है, राज्य के अंदर रहता है। तो इस सब के मायने क्या हुए? यही कि अब आप समझ गए होंगे कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार, इसके अलावा एक और स्तर पर सरकार है, सबसे निम्न स्तर पर, बिल्कुल क्षेत्रीय स्थानीय स्तर पर। तो इन दो सरकार के अलावा तीसरे स्तर पर एक ऐसी सरकार की व्यवस्था की गई है जो नगर या ग्राम की समस्याओं में लगे रहते हैं, समस्याओं से अवगत होते हैं और उनका समाधान उचित रूप से कर सकते हैं। वहाँ के निवासी उनसे संपर्क में लगातार रहते हैं। इस स्तर की सरकार को ही हम स्थानीय स्वशासन कहते हैं। बहुत स्पष्ट हो गया कि सरकार जो है या शासन शब्द जो है उसका तीन लेयर है। पहला केंद्रीय सरकार, दूसरा राज्य सरकार, उसके बाद स्थानीय सरकार। यदि हम पिरामिड बना के देखें तो केंद्रीय सरकार तो एक ही रहेगी। केंद्रीय सरकार के तहत यदि भारत के संदर्भ में बात करें तो जितने राज्य हैं उतनी राज्य सरकारें हैं, संख्या उनतीस तीस माने। राज्य सरकार की बात करें तो हर राज्य सरकार के अंतर्गत जितने नगर हैं और गाँव हैं उतनी नगर पालिकाएँ हैं, नगर निगम हैं और जनपद पंचायत है, जिला पंचायत है, पंचायत है, आदि आदि।
तो अब आपको स्पष्ट हो गया होगा कि पिरामिड कैसा है, शासन का पिरामिड किस रूप में बना हुआ है। हम एक उदाहरण लेते हैं। इससे पहले हम जानें कि स्थानीय स्वशासन की आवश्यकता क्या है या महत्व क्या है। एक उदाहरण लेते हैं। विश्व बहुत विशाल है। पूरे विश्व को चलाने के लिए एक शासन, एक सरकार नुमा एक ढांचा बना है जिसे हम कहते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ, जहाँ सभी देशों की सरकारें अपना प्रतिनिधि भेज दी हैं। और इस प्रकार संयुक्त राष्ट्र संघ जो है वो पूरे विश्व पर नजर रखा हुआ है उनकी गतिविधियों पर। अब संयुक्त राष्ट्र संघ स्वयं इतने बड़े विश्व पर उचित तरीके से नियंत्रण या शासन नहीं कर सकता, तो राज्य राष्ट्रों की अपनी सरकारें हैं। भारत सरकार की भी अपनी सरकार है, चीन की, पाकिस्तान की। भारत की जो समस्या है, कुछ अंदरूनी समस्या, उसके निराकरण के लिए क्या संयुक्त राष्ट्र संघ जाना उचित होगा? भारत की एक समस्या का यदि हम उदाहरण लें तो एक आ, किसी नदी में बहुत बाढ़ आ गई है, डैम टूट गया है, बाँध टूट गया है, तो ऐसी स्थिति में क्या भारत सरकार संयुक्त राष्ट्र संघ से अपेक्षा करेगी उस समस्या से निपटारा पाने के लिए? संयुक्त राष्ट्र संघ तो अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं का निपटारा करती है, राष्ट्र की सरकारें अंदरूनी समस्याओं का निपटारा करती हैं। अब राष्ट्र की बात करते हैं तो राष्ट्र की बात करें तो दिल्ली में प्रधानमंत्री श्री मोदी की सरकार है, केंद्रीय सरकार। क्या उससे अपेक्षा कर सकते हैं कि जगदलपुर में कुछ बड़ी समस्या आई, जैसे अभी गुजरात में मोरबी का पुल टूटा, करीब सौ सवा सौ लोग उसमें पानी में डूब गए। इस समस्या के निराकरण के लिए क्या मोरबी के लोग श्री मोदी से अपेक्षा करेंगे कि वो यहाँ की समस्या का निराकरण करें, बचाव कार्य में स्वयं लगवाएँ आदमियों को? ऐसे में तो देश का प्रधानमंत्री विभिन्न क्षेत्रीय मामलों में व्यस्त हो जाएगा। तो राज्य सरकार है इसके लिए, गुजरात की सरकार है। अब गुजरात की सरकार की यदि हम बात करें तो गुजरात की सरकार जब तक अहमदाबाद से या गांधीनगर जो उसकी राजधानी है वहाँ से जब तक वो सब कुछ समझती, नियंत्रण में स्थिति होती, तब तक तो काफ़ी नुकसान हो सकता था। तो ऐसी स्थिति में एक मोरबी ज़िले में स्वयं में उनका अपना एडमिनिस्ट्रेशन है, वहाँ की नगर पालिका है। तो वहाँ की नगर पालिका इस कार्य में लगती है। वो उस क्षेत्र की समस्या से वाकिफ है, कहाँ पर पुल टूटा है वो बेहतर समझती है, तुरंत वो सप्लाई भेज सकती है, तुरंत मैन पावर भेज सकती है, क्योंकि क्षेत्रीय शासन है वो। नगर पालिका का शासन जो है वो क्षेत्रीय है, उसमें उसी क्षेत्र के लोग नियुक्त होते हैं। स्वाभाविक है वो उस क्षेत्र की समस्याओं से, उस क्षेत्र की ज्योग्राफी से, उस क्षेत्र की टोपोग्राफी से वाकिफ हैं। उनको मालूम है कौन कौन हमें ऐसे क्षणों में मदद कर सकता है, कहाँ से हमें मदद लेनी चाहिए, हम कैसे उस क्षेत्र में पहुँचेंगे, आदि आदि। यहाँ नगर पालिका काम आती है। और और नीचे जाएँ तो मोरबी में जो घटना हुई जिस गाँव में के पास, उस गाँव की पंचायत की भूमिका सबसे अहम रही होगी इस घटना में, क्योंकि वो तो वहाँ पे स्पॉट पे रहते हैं उनके आदमी। तो अब आप समझ सकते हैं कि ऐसे मामले बहुत से रहते हैं जिसमें केंद्र सरकार से आप कुछ अपेक्षा नहीं कर सकते, गलत होगा। राज्य सरकार से कुछ अपेक्षा करना नाजायज होगा। स्थानीय सरकार यहाँ पर सबसे सक्षम साबित हो सकती है। एक और उदाहरण लिया जाए, जिस क्षेत्र में, जिस कॉलोनी में आप रहते हैं या जिस गाँव में आप रहते हैं, उस गाँव में पानी की व्यवस्था बाधित हो गई है, क्योंकि जो नल है, जो पब्लिक यूटिलिटी के लिए जो पाइपलाइन गई है, उसमें जो नल लगा था वो नल टूट गया है, पानी लगातार बह रहा है। अब इस समस्या का निराकरण कौन करेगा? क्या राज्य सरकार से आप अपेक्षा करेंगे? नहीं, उस गाँव के पंचायत से। अब पंचायत में भी कौन? जहाँ पर यह समस्या आई है पानी बहने की और नल के टूटने की, उस जगह का प्रतिनिधि इस समस्या का तुरंत निराकरण करेगा। प्रशासनिक मशीनरी को वो इशारा करेगा कि यहाँ का कार्य इस तरीके से किया जाए ताकि त्वरित गति से हो, पानी कम से कम बर्बाद हो। इसके लिए हम राज्य सरकार या राज्य की राजधानी या केंद्र सरकार की ओर मुखातिर नहीं होते, क्योंकि ये क्षेत्रीय समस्या है जिसका निराकरण वहीं के लोग करेंगे। तो अब ये दोनों उदाहरण देने का अर्थ ये था कि आप समझने की कोशिश करें, और या आप तक समझ गए होंगे कि स्थानीय स्वशासन जो इस अध्याय का विषय है, कितना महत्वपूर्ण है यह विषय।